हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मेरा नाम रविंदर और भाई स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में भाई हम बात करने वाले हैं Hyundai Grand i10 Nios Era के बारे में। भाई पाँच लाख अड़सठ हज़ार रुपये इस गाड़ी की एक्स शोरूम price है। पाँच लाख अड़सठ हज़ार में हमें एक अच्छी गाड़ी मिल जाती है हैचबैक सेगमेंट के अंदर। वहीं बात करें भाई इसके price रेंज की, तो इस price रेंज में हमें सेलेरियो, वैगनार, इग्निस वगैरह मिलती है। अगर उनसे हम इसको कंपेयर करें तो भाई इसमें काफ़ी कुछ अच्छा चीज़ें हमें देखने के लिए मिल जाती है गाड़ी के अंदर। तो आज की इस वीडियो में हम इस पूरी गाड़ी का डिटेल एक वॉक अराउंड वीडियो करने वाले हैं। वीडियो के एंड तक बने रहना और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं दोस्तों, चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलना। तो दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं गाड़ी के की से। देखो इसमें आपको सेंटर लॉक वाली मैनुअल फोल्डेबल की देखने के लिए मिल जाती है, जहां लॉक अनलॉक और बूट होल्डिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। वहीं दूसरी की आपको सिंपल इमरजेंसी यूज के लिए मिलती है। तो Base model में भी आपको सेंटर लॉक कंपनी फिटेड देखने के लिए मिलती है और ये इसमें काफ़ी अच्छी और प्रीमियम लुक भी इस की में हमें देखने के लिए मिलती है। बीच में क्रोम की hyundai का लोगो भी आपको मिलता है की के अंदर। सेम यही की आपको hyundai i20, Creta और भाई बाकी जो इसके अदर वेरिएंट्स है सब में आपको सेम सिमिलर देखने के लिए मिलती है। अब बात कर लेते हैं भाई गाड़ी के फ्रंट के लुक से। तो फ्रंट में आपको hyundai का जो लोगो है वो क्रोम के साथ हटाकर अभी आपको सिल्वर मेटल फिनिश में देखने के लिए मिलता है। वहीं आपको इसमें हेलोजन लाइट और हेलोजन इंडिकेटर ही देखने के लिए मिल जाती है। फॉग लैंप का ऑप्शन किसी भी वेरिएंट में नहीं है। डीआरएल लाइट का ऑप्शन मिलता है, लेकिन ये Base model है तो इस पर डीआरएल लाइट का ऑप्शन आपको देखने के लिए नहीं मिलता है, ब्लैंक छोड़ रखा है। बाकी जो ग्रिल मिलती है आपको बिल्कुल रफ ब्लैक कलर की देखने के लिए मिलती है, कहीं पे भी ग्लोसी का इस्तेमाल इसमें नहीं कर रखा है। ये कुछ ओवरऑल इसका फ्रंट लुक है गाड़ी का, nios era का। अभी दोस्तों बात कर लेते हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल के बारे में। साइड प्रोफाइल में सबसे पहले हम देखते हैं गाड़ी का टायर। टायर कितने इंच का मिलता है वो देख लेते हैं। तो दोस्तों इसमें 14 इंच का टायर हमें देखने के लिए मिलता है, जिसकी प्रोफाइल है एक सौ पैंसठ सत्तर आर चौदह का। वहीं बात करें भाई व्हील कवर इसमें नहीं मिलते हैं, सिंपल आपको स्टेपनी देखने के लिए मिलती है। फ्रंट पे आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन गाड़ी में देखने के लिए मिल जाता है। वहीं बात करें भाई इंडिकेटर की, इंडिकेटर आपको फेंडर पर देखने के लिए मिलता है। अगर बात करें दोनों जो मिरर है वो आपको सिंपल ब्लैक कलर के देखने के लिए मिलते हैं, बॉडी कलर इसमें देखने के लिए नहीं मिलते हैं, लेकिन आप इनको बॉडी कलर पेंट करवा सकते हो गाड़ी में ताकि अच्छी लुक इससे बन सकती है। डोर हैंडल्स दोस्तों आपको चारों ब्लैक कलर के देखने के लिए मिलते हैं, ब्लैक ही आपको दोनों आउटसाइड मिरर देखने के लिए मिलते हैं। ये कुछ ओवरऑल इस कार की साइड प्रोफाइल है। साइड प्रोफाइल में आपको कुछ इस तरीके से कार लगेगी कि ये इसका Base model है। तो साइड प्रोफाइल कंप्लीट कर ली दोस्तों, अभी चलते हैं गाड़ी की रियर वाली प्रोफाइल की तरफ। रियर से भी देखते हैं हमें क्या कुछ मिलता है गाड़ी में। तो दोस्तों ये इसका रियर लुक है। रियर में देखने से बिल्कुल पता नहीं लगता कि हमें ये Base model है या नहीं है, क्योंकि अगर इसकी बात करें भाई टेल लाइट्स की, तो टेल लाइट्स भाई आपको पूरी एलईडी देखने के लिए मिलती है, जो बाकी सभी वेरिएंट्स के अंदर देखने के लिए मिलती है, चाहे वो एरा हो, मैग्ना हो, स्पोर्ट हो, आस्था हो, सभी में सेम सिमिलर आपको एलईडी लाइट्स देखने के लिए गाड़ी में मिल जाती है। इंडिकेटर आपको हेलोजन देखने के लिए मिलती है। उसके बाद दोनों इसकी साइड प्रोफाइल हमने कंप्लीट कर ली है, रियर प्रोफाइल भी कंप्लीट कर ली है। अभी देख लेते हैं गाड़ी का बूट स्पेस। बूट स्पेस हमें कितना मिलता है वो भी एक बार चेक कर लेते हैं गाड़ी का।
तो दोस्तों बूट स्पेस आपको डिस्प्ले पे शो हो जाएगा। उसके बाद इसमें स्पेयर व्हील की बात करें तो स्पेयर व्हील आपको जैक टूल किट सब गाड़ी में इनबिल्ट देखने के लिए मिलते हैं। पार्सल ट्रे इस गाड़ी में आपको देखने के लिए नहीं मिलती है। तो भाई बूट पे आपको hyundai का लोगो प्लस nios की बैजिंग मिलती है। साइड में आपको grand i10 की बैजिंग भी देखने के लिए मिलती है। दो पार्किंग सेंसर के पॉइंट स्टैंडर्ड आपको इसमें देखने के लिए गाड़ी में मिल जाता है। एबीएस भी इसके अंदर इनबिल्ट आपको मिल जाता है। तो दोस्तों रियर से तो हमें कहीं से भी पता नहीं लग पाता कि ये Base model है या नहीं है, क्योंकि आप देख रहे हो कि पीछे से भी आपको ये बिल्कुल जो इसकी टेल लाइट है वो एलईडी मिल रही है। बाकी इससे अपर जो वेरिएंट्स आते हैं सभी में वो भी वहाँ पे आपको सेम एज it is देखने के लिए मिलती है। तो पाँच लाख अड़सठ हज़ार में इस गाड़ी की वैल्यू वर्थ है या नहीं है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अभी चलते हैं दोस्तों कार के इंटीरियर में। इंटीरियर में जाने से पहले दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर कर देना, क्योंकि ऐसी ही वीडियो सबसे पहले हम आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। अभी चलते हैं दोस्तों इंटीरियर में। तो दोस्तों इंटीरियर में आपको फ्रंट की टू पावर विंडो देखने के लिए मिल जाती है गाड़ी के अंदर। वहीं पे मिरर आपको ये हाथ से मैनुअली ही एडजस्ट करना पड़ेगा। उसके बाद भाई जो एयरबैग्स की बात करें तो चार एयरबैग्स इसमें आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। दो सीट के अंदर है और दो आपके इंटीरियर में है। वहीं सीट का कलर जो कॉम्बिनेशन है आपका पूरा बेज कलर का देखने के लिए मिलता है गाड़ी के अंदर। अभी भाई क्लस्टर की बात करें तो यही कुछ हिसाब से आपको एम I D जो क्लस्टर है वो दिखाई देता है गाड़ी के अंदर। सेम एज it is सभी में सेम मिलता है, चाहे बेस वेरिएंट हो या टॉप हो, सभी में एज it is देखने के लिए मिलता है। स्पीडोमीटर, टेकोमीटर और बीच में छोटी सी डिस्प्ले आपको देखने के लिए गाड़ी में मिल जाती है। उसके बाद भाई स्टीयरिंग आपको इसमें टिल्ट नहीं मिलता है, बिल्कुल फिक्स मिलेगा। यहाँ पर आपको जो स्टीयरिंग पे आपको hyundai का लोगो क्रोम के साथ देखने के लिए मिल जाएगा। वहीं बात करें भाई ये म्यूजिक सिस्टम का जो बॉक्स है ये आपको पूरा खाली मिलता है। यहाँ पर आप अपना एंड्रॉइड वगैरह इसमें इंस्टॉल करा सकते हो hyundai के थ्रू जेन्युइन एसेसरीज में ही। ऐसे आपको मैनुअल मिलता है, गियर नॉब आपको पूरी ब्लैक कलर की मिलती है। इसका जो इंटीरियर आप देख रहे हो यहाँ पर आपको बेज कलर का ऑप्शन दे रखा है। यहाँ पर जो आप देख रहे हो हल्का हल्का ब्लैक दे रखा है रफ में, रफ में, और ये थोड़ा सा अलग है, बस दोनों का कलर थोड़ा सा डिफरेंस मिलता है। इसको हल्का ब्लैक बोलेंगे, ये बिल्कुल डार्क ब्लैक है। उसके बाद भाई कैबिन लाइट वगैरह कुछ इस गाड़ी में देखने के लिए नहीं मिलती है। फ्रंट पे, रियर पे एक कैबिन लाइट आपको देखने के लिए गाड़ी के अंदर मिल जाती है। हेडरेस्ट वगैरह सब आपको फिक्स मिलते हैं फ्रंट पे भी और रियर में भी, कहीं पे भी एडजस्टेबल देखने के लिए नहीं मिलते हैं। बाकी म्यूजिक सिस्टम के जो पॉइंट के जो स्पीकर्स के लिए उनके लिए फोर डोर्स के अंदर जगह आपको देखने के लिए मिल जाती है, इन्हीं के अंदर आपके वो इंस्टॉल हो जाएंगे। बाकी कंपोनेंट का ऑप्शन इसमें नहीं दे रखा है, वो आपको अलग से इंस्टॉल करने पड़ेंगे गाड़ी के अंदर। अभी दोस्तों पीछे वाली सीट पर चलते हैं, वहाँ भी देख लेते हैं हमें क्या कुछ स्पेस देखने के लिए मिलता है गाड़ी के अंदर। तो दोस्तों रियर स्पेस में थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छी मिलती है, लेग रूम हेड रूम काफ़ी अच्छा मिलता है। तीन पैसेंजर इस पे अंदर आराम से बैठ सकते हैं, कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम हमें इसमें नहीं होने वाली है। पीछे एसी का वेंट इसमें नहीं मिलता है, आपको सिंपल स्पेस मिलता है। यहाँ पर आप कुछ सामान वगैरह भी रख सकते हो, वॉलेट वगैरह। पीछे की जो पावर विंडो है आपको नॉर्मली हाथ से मिलेगी, इसको फोल्ड अनफोल्ड करके आप इसे अप डाउन कर सकते हो।
बाकी डोर हैंडल्स जो आप इसमें देख रहे हो वो आपको ब्लैक कलर के देखने के लिए मिलते हैं। तो दोस्तों अभी एक बार गाड़ी का इंजन और देख लेते हैं। तो दोस्तों ये आपका B S six phase two का इंजन है, one point two litre four cylinder के साथ मिलता है। इसमें सेम पी एस पावर रखी गई है, कोई भी फेज टू के अंदर इसमें चेंजेस नहीं करे गए हैं गाड़ी के अंदर। माइलेज भी आपको लगभग पंद्रह सोलह के आसपास लोकल मिलती है, अठारह के आसपास आपको हाईवे पे देखने के लिए मिल जाती है। बाकी डिपेंड करता है भाई आपके ड्राइविंग बिहेवियर के ऊपर। तो दोस्तों अगर इसकी कंपेरिजन की बात करें price रेंज के अकॉर्डिंग, तो price रेंज के अकॉर्डिंग अगर इग्निस हो गई, सेलेरियो हो गई, वैगनार हो गई, उनसे अच्छा हमें one point two litre four cylinder का इंजन देखने के लिए मिलता है। उसके साथ साथ हमें space भी गाड़ी में काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिलता है। इसमें हम तीस से चालीस हज़ार रुपये लगाकर इसको काफ़ी अच्छी और मस्कुलर बना सकते हैं। जैसे कि इसके अंदर कंपनी फिटेड व्हील कवर लगा सकते हैं, एंड्रॉइड म्यूजिक सिस्टम लगा सकते हैं, ठीक है, बॉडी कलर जो हैंडल करवा सकते हैं, मिरर करवा सकते हैं। उसके बाद इसमें पता ही नहीं लगेगा भाई ये Base model है या नहीं है। तीस से चालीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देकर हम इस कार को एक परफेक्ट गाड़ी बना सकते हैं। तो दोस्तों आपका ओपिनियन बताइए, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए कि इस कार को लेने में फ़ायदा है या नहीं है, ताकि आपके कमेंट से हमारे जो व्यूअर है उनको थोड़ी समझ आ सके भाई कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो दोस्तों कुछ इस हिसाब से था कार का एक वॉक अराउंड वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो भाई इसे लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।